Hello friends, welcome back to our channel plants space. आज हम Kalanchoe Plant पर बात करेंगे और बताएंगे कि इसकी देखभाल के लिए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। Kalanchoe एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट है। ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को पौधे पर पहली कली आ चुकी है। इसमें डिफरेंट कलर्स, डिफरेंट वैरायटीज़ होती हैं, जिसमें हाइब्रिड और देसी वैरायटी होती है। जो आपको अच्छा लगे आप ग्रो कर सकते हैं। ये पौधा easy to grow, easy to propagate होता है। पत्तियों से भी तैयार हो जाता है और कटिंग से भी ईजीली तैयार कर सकते हैं। ये पौधा जो ग्लास में लगा हुआ है, ये पौधा हमने नर्सरी से लिया था, लेकिन ये पौधा रेनी सीज़न में मरने लगा था, जिसका कारण होता है ओवर वाटरिंग, क्योंकि रेनी सीज़न में हम पौधे पर ध्यान नहीं दे पाते हैं और पौधा अगर खुले में रखा हुआ है तो कभी-कभी इसमें ज़्यादा पानी भरने के कारण ये गलना शुरू हो जाता है। तो हमने इसको बचाया, जो कि अब हमारे पास इसके दो पौधे हैं और दोनों में ही कलियाँ आ रही हैं। तो आपको जो इस पर पुरानी पत्तियाँ हों इनको भी कट करना होता है, जिससे पौधा सुंदर लगेगा और इन पत्तियों से आप नए पौधे तैयार कर सकते हैं। ये टूटी हुई पत्तियां हैं, लेकिन इनसे भी पौधे तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह से आप एक पौधे से कई सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। 26 डेज़ के बाद पौधे की जो कली थी वो और भी खूबसूरत होने लगी है और जो इनके लीफ नोट्स होते हैं उन पर से भी और कलियां आने लगी हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका पौधा बुशी हो जाए तो आप उसकी पिंचिंग कीजिए, जैसे कि हम और प्लांट्स में भी आपको बताते आए हैं। हल्की सी कटिंग कर देंगे तो वहाँ से और ज़्यादा ब्रांचेज आएंगी और ज़्यादा ब्रांचेस पर ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। तो अभी हमारा पौधा नया था, इसलिए हमने पौधे को डिस्टर्ब नहीं किया। और दो छोटे-छोटे पौधे हैं ये, और ये वाला पौधा जो है ये जो नर्सरी से बैग्स आते हैं, प्लास्टिक बैग्स, उसी में ही लगाया हुआ है और उसके साथ काफ़ी सारे और भी पौधे हैं। तो जल्दी ही हम दूसरे पौधे को भी इसी में ही शिफ्ट कर देंगे। तो इस तरह से इनमें डिफरेंट कलर्स आते हैं, जो आपको ग्रो करना हो आप ग्रो कीजिए। तो आज हम ये जो प्लास्टिक ग्लास में लगा हुआ पौधा है इसको भी दूसरे पौधे के साथ ही लगा देते हैं, जो कि जब इस पर फ्लावरिंग होगी तो काफ़ी खूबसूरत लगेगी। और अभी ये पौधे छोटे हैं, नेक्स्ट ईयर हम इसको और भी पौधे तैयार कर सकते हैं। इसमें पिंचिंग करके इसको और भी बुशी बना सकते हैं, घना बना सकते हैं और जो कटिंग हमें मिलती हैं उनसे तैयार कर सकते हैं और जो वेस्ट लीव्स हो जाती हैं उनसे भी नए पौधे तैयार कर सकते हैं। इस पौधे में आपको बहुत ज़्यादा केयर नहीं करनी होती है, केवल और केवल ओवर वाटरिंग का ध्यान रखना होता है। इस पौधे में अगर आपको ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए तो पौधे में पानी का मात्रा कम कर दीजिए, मतलब कि इसकी सॉइल को आप हल्का हल्का सूखा ही रखिए। बहुत ही लाइट मॉइस्चर इसमें रखना होता है, जिसमें आप एक दिन स्किप भी कर सकते हैं, जैसे कि एक दिन पानी दीजिए, एक दिन नहीं दीजिए, क्योंकि ये सकलेंट की तरह ही होता है। जैसे सकलेंट की केयर होती करनी होती है, उसमें पानी बहुत कम देना होता है, ऐसे ही इस पौधे में पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इनकी पत्तियों में पहले ही पानी होता है, इसीलिए ये आराम से चल जाते हैं।
तो ये ग्लास में से आराम से निकल जाएगा क्योंकि एक हाथ में कैमरा है, इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। तो देखिए इस तरह से ये बाहर आ चुका है और इनकी रूट्स बहुत ज़्यादा नहीं होती हैं, बहुत बारीक रूट्स होती हैं जो कि अगर डिस्टर्ब भी हो जाती हैं तो भी पौधे पर बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता है। अपनी रूट्स दोबारा से डेवलप कर लेता है अगर डिस्टर्ब भी हो जाती हैं तो। तो काफ़ी अच्छा पौधा है, बिल्कुल भी केयर नहीं माँगता है, केवल पानी का ध्यान रखना होता है। और आप इसको कम से कम तीन घंटे की धूप में ज़रूर रखिए, ये पौधा अच्छे से ग्रोथ कर पाएगा। जैसे कि अगर आप इसको कम धूप में भी रखेंगे लेकिन ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ पर अच्छी लाइट आती हो, मतलब कि तेज़ रोशनी आती हो, तो ये पौधा अच्छे से ग्रोथ कर देगा। और ऐसी जगह पर रखेंगे जहाँ पर सेमी शेड हो तो भी ये पौधा अच्छे से ग्रोथ करेगा। और बहुत ज़्यादा धूप में रखेंगे तो इसकी पत्तियाँ ब्राउन होने लगती हैं, जो आपको देखकर अच्छा नहीं लगेगा और रफ भी हो जाती हैं, तो इसको बहुत ज़्यादा धूप नहीं पसंद है। ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन घंटे की धूप में आप पौधे को रख सकते हैं। तो इस तरह से ये पौधा काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर लेगा। दोनों को एक साथ लगा दिया है और हाइट भी दोनों की एक सी रखी है। तो इसकी हम अगले साल तक बहुत अच्छा पौधा बना लेंगे इस छोटे से पौधे को। तो अब ये दोनों पौधे तैयार हैं, इसमें हल्का सा वाटरिंग कर देते हैं ट्रांसप्लांट के बाद, तो इससे ये पौधे अच्छे से ग्रोथ कर पाएंगे। और इनका जो ये लीफ नोड है, यहाँ से इसमें नई नई कलियाँ आएंगी और एक साथ इसमें फ्लावरिंग होगी तो काफ़ी खूबसूरत लगेगी। अगर आपका पौधा मर रहा है, गल रहा है, तो आप उसको तुरंत सॉइल में से निकालिए, एक दो दिन के लिए ऐसे ही रहने दीजिए और फिर पौधे को आप दोबारा से लगाइए, तो आपका पौधा अच्छे तरह से ग्रोथ करेगा। जो उसका गला हुआ पोर्शन है, रोटन पार्ट है, उसको आप कट कर दीजिए और फिर उसको ग्रो कीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और धीरे धीरे इस पर कलियां बढ़ती जा रही हैं जो कि जल्दी ही खिलेंगी। बहुत छोटे छोटे फूल आते हैं, लेकिन जब ये एक साथ खिलते हैं तो काफ़ी कलरफुल लुक देते हैं आपके गार्डन में। तो इस पौधे को आप ज़रूर ग्रो कीजिए, जिसमें आपको बताया कि आप धूप का ध्यान रखेंगे और पानी का ध्यान रखेंगे। अब रही बात है फर्टिलाइज़र की, तो इसमें बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसको ईयर में, मतलब एक साल में दो से तीन बार फर्टिलाइज़र दे देते हैं तो भी पौधा आराम से ग्रोथ कर पाता है। तो इस तरह से ये पौधा है, इसकी केयर आप सकुलेंट की तरह भी कर सकते हैं, जैसे हम सकुलेंट को ग्रो करते हैं उस तरह से भी केयर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की मांग पौधा नहीं करता है, तो सीज़न में इसको तीन बार अगर आप दे देंगे, साल में तीन बार भी फर्टिलाइज़र दे देंगे तो भी आपको अच्छी फ्लावरिंग देगा। अगर पौधा फ्लावरिंग नहीं कर रहा है, इसका मतलब है कि पौधे में ज़्यादा पानी हो गया है, ज़्यादा पानी के कारण पौधा फ्लावरिंग नहीं करता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में किसी भी वीडियो के या फिर Facebook page पर, Instagram page पर कोई फ़ोटो भेजना चाहते हैं तो वो भी आप गार्डनिंग से रिलेटेड हमारे Facebook page पर भेज सकते हैं। वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कैसी लगी। Thank you.